हेलो एवरीवन, आज है 31 मई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे TV18 broadcast के बारे में। देखिए, TV18 का शेयर काफ़ी हद तक करेक्ट हो चुका है, काफ़ी बड़ा करेक्शन हमने यहाँ पर देख लिया है। शेयर टूट के बिखर चुका है, काफ़ी बड़ी रफ्तार पकड़ी थी और अब ये टूट रहा है। अब लग रहा है कि थोड़ा सा कंसोलिडेट ज़रूर कर रहा है, एक सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो TV18 40 रुपये का शेयर है और एक महीने में देखें तो 23 से 24% तक टूट चुका है और अभी लग रहा है कि थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है 40 रुपये के आसपास। भैया ये अगर देखा जाए तो 11 मई को भी था, तब से लेकर अब तक उसी रेंज के आसपास भटक भी रहा है। एक साल की अगर हम बात करें तो 2% की गिरावट आ चुकी है, एक शार्प डिक्लाइन यहां पर हमने देखा है। 80 रुपए का शेयर पिछले महीने ये 80 रुपए पर ट्रेड करा था, 6 अप्रैल को 80 रुपए का शेयर था ये, और आज टूट के आधा हो चुका है। ठीक है, और इससे पहले भी अगर आप देखो तो शेयर में अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मैंने पहले भी कहा था, मैं अब भी कहूंगा, 35 से 40 का रेंज खरीदारी का रेंज है। वहां पर अगर मिल रहा है तो बाइंग के मौके हैं, लेकिन 60 रुपए से ऊपर कभी नहीं खरीदना चाहिए। 60 के ऊपर निकला मतलब प्रॉफिट बुकिंग का रेंज आपको देखने को मिल जाएगा। यहां पर आप 5 साल की भी बात कर लो तो 5 साल में आप देख सकते हो कि पैंसठ रुपए के आसपास था, टूट के बिखरा। तो कोविड में अगर हम देखें तो ये 13 रुपए तक पहुंच गया था, 13 रुपए का मिल रहा था। तेजी भी बनी थी यहाँ पर, वापस टूट के ये बिखर रहा, कंसोलिडेट किया, फिर तेजी काफ़ी बड़ी आई है यहाँ पर और अब वापस कंसोलिडेट कर रहा है। और उम्मीद यही करेंगे कि 35 से 40 के रेंज में ये शेयर थोड़ा सा सपोर्ट बनाएगा और अगर ये रेंज मेंटेन अगर ये कर पाता है तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि उसके बाद एक रफ्तार पकड़ने की कोशिश करेगा। लेकिन अब लंबे समय तक 35 से 40 का रेंज आपको देखने को मिल सकता है और वहां पर खरीदारी के मौके भी बन सकते हैं। TV18 की मैं बात करूं तो मिड कैप शेयर है, 6,855 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम की बात करें तो 90 लाख से भी ज्यादा का वॉल्यूम से अच्छी क्वांटिटी कह सकते हो कि शेयर ट्रेड हो रहे हैं। और देखो इसका जो मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी जी के पास है। TV18, नेटवर्क 18, हाथवे, डेन नेटवर्क, इन चारों कंपनियों का मालिकाना हक मुकेश अंबानी जी के पास है। और पहले चर्चा ये थी कि इन चारों कंपनियों को मिलाकर एक कॉमन कंपनी बना दी जाएगी, लेकिन अब वो चर्चा चली गई है, अब उसके लिए मना कर दिया गया है और अब ये चारों सेपरेट ही काम करने वाली है। तो यहाँ पर TV18 की अगर मैं बात करूं तो कंपनी में जो गिरावट की एक वजह थी वो ये भी थी कि एक डील यहाँ पर हुई थी जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया था। और रिजल्ट्स की भी बात करें तो 1500 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू है जो पिछले क्वार्टर में 1565 करोड़ था, तो उसके मुकाबले 4.5% की गिरावट है। और प्रॉफिट 145 करोड़ का कमाया है मार्च क्वार्टर में, जो पिछले क्वार्टर में 200 करोड़ का था, तो उसके कंपैरिजन में 28% की गिरावट जरूर है।
TV18 प्रमोटर के पास 60% से भी ज़्यादा की होल्डिंग है। प्रमोटर है नेटवर्क 18 ग्रुप प्रमोटर है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। गवर्नमेंट पेंशन फंड ने भी भैया 3.27% की होल्डिंग खरीदी है। 18.98% की होल्डिंग इंडिविजुअल इन्वेस्टर के पास है। और यहाँ पर अगर हम TV18 को लेकर बात करें तो according to money control user 25% लोग कह रहे हैं कि बेचो और 75% लोग कह रहे हैं खरीदो। इतना ही नहीं, कंपनी में अगर आप देखोगे तो प्रॉफिट अब तक का, सॉरी, जो रेवेन्यू है वो अब तक का सबसे हाईएस्ट है 2022 में। 2018 फाइनेंशियल ईयर में अगर हम देखें तो इनका जो रेवेन्यू था ये 1500 करोड़ के आसपास का था। 5000 करोड़ अगले ही क्वार्टर, मतलब अगले ही साल हो गया, फिर बाद में उसी रेंज में ही भटकता रहा। अब 5500 करोड़ का इनका रेवेन्यू है 2022 में, जो अब तक का सबसे हाईएस्ट है। और प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो 2022 में अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट है। और साल ऑन साल अगर ईयर ऑन ईयर देखें तो ग्रोथ है, बहुत बड़ा ग्रोथ है। 2018 फाइनेंशियल ईयर में 60 करोड़ का लॉस हुआ था, 19 में एक सौ, एक सौ पचहत्तर करोड़ का प्रॉफिट, 20 में 375 करोड़ का प्रॉफिट, 21 में 685 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट और 22 में 872 करोड़ का मुनाफा। कंपनी लगातार प्रॉफिट कर रही है, बड़े प्रॉफिट्स कर रही है। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए इनके डिविडेंड को लेकर तो डिविडेंड की हिस्ट्री अवेलेबल नहीं, मतलब कंपनी डिविडेंड नहीं पे कर रही है। TV18 broadcast खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि सर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, डिविडेंड अट्रैक्टिव पे कर नहीं रही है, डिविडेंड ही पे नहीं कर रही है। लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं बना है क्योंकि अगर आप इसका ग्राफ ऑब्जर्व करोगे तो तेजी और गिरावट का चूहे बिल्ली वाला ही खेल चल रहा है। यहाँ पर पैसा लॉन्ग टर्म में बिल्कुल भी नहीं बना है, इवन 51% डाउन है ये। तो पहली चीज़ तो ये कि लॉन्ग टर्म का खिलाड़ी ये नहीं है। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं इसको 40 में खरीदूंगा, लाइफ लॉन्ग रखूंगा अपने पोर्टफोलियो में, कुछ नहीं होने वाला इसका, ठीक है। लेकिन आप ये माइंडसेट के साथ आते हो कि मैं 35 से 40 के बीच में खरीदूंगा और 55 से 60 के बीच में जाएगा तो मैं प्रॉफिट लेके निकल जाऊंगा, तो सही है। यहाँ पर समय समय पर प्रॉफिट बुक करते रहना चाहिए। TV18 में, नेटवर्क 18 में, हाथवे में, डेन नेटवर्क में करते रहना चाहिए। यहाँ पर अगर हम बात करें तो अभी सस्ता है ये, 11.81 का पी रेशियो है, ठीक है। यहाँ पर होल्डिंग्स की भी अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग्स की बात करें तो 60.40% की होल्डिंग है प्रमोटर के पास। म्यूचुअल फंड ने बड़ा धमाका किया है, दिसंबर तक इनके पास सिर्फ 0.12% की होल्डिंग थी, अब बढ़ के हो चुकी है 1.34%। यहाँ पर आप देखो तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की 0.07% की होल्डिंग घट के हुई है 0.02 और एफआईएल से भी बड़ी बिकवाली करी है, 14.09% की होल्डिंग कम हो गई है 12.75।
रिटेल और अदर पार्टीज की मिलाकर 25.49% की होल्डिंग है, जिसमें भी जो कोर रिटेलर्स है उनके पास 10.43% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। देखो TV18 अगेन कंपनी अच्छी है, बेहतरीन कंपनी है, प्रॉफिट भी कर रही है, रेवेन्यू भी अच्छा खासा कमा रही है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मैं अभी उतना ज़्यादा यहाँ पर बुलिश नहीं हूँ। मुझे लगता है कि यहाँ पर समय समय पर गिरावट आपको देखने को मिलेगी, भले ही मुकेश अंबानी का मालिकाना हक हो, लेकिन वो लंबे समय से, ठीक है, लेकिन फिर भी कोई इतना बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिला है। लेकिन हाँ, जब भी ये शेयर आपको नीचे के लेवल पर मिलेगा खरीदारी के मौके बनेंगे, ठीक है, जब भी नीचे के लेवल पर मिलेगा खरीदारी के मौके बनेंगे और ऊपर के लेवल पर बिकवाली के भी मौके बनते हुए आपको नजर आएंगे। और मैं यही कहूँगा, अगेन कह दूँ, देखो फंडामेंटली कोई इतना बेहतरीन भी शेयर नहीं कि आप एक बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीद के बैठ जाओ, ठीक है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हो कि 35 से 40 के रेंज में अगर ये आपको मिल जाता है तो थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, लेकिन थोड़ी सी करना, ठीक है। बाकी की क्वांटिटी अगर मार्केट की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई और, और फर्दर गिरावट देखने को मिली तो 30 रुपए की रेंज में ऐड करने के मौके मिलेंगे, अगर, अगर, अगर हुई तो। चांसेस थोड़े से कम है, लेकिन अगर हुई तो हालत देखो मार्केट प्रिडिक्ट करना मुश्किल है। अगेन मैं कह दूं, देखो बॉटम कहाँ बनेगा ये कोई नहीं बता सकता, हम बस बात करते हैं सपोर्ट्स की, रेजिस्टेंस की, लेकिन हम सब जानते हैं कि एक लेवल ऐसा भी आता है, अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो एक लेवल ऐसा भी आता है कि जब उस रेजिस्टेंस को तोड़ के वो ब्रेकआउट दिखाता है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं सपोर्ट्स की तो एक वक्त ऐसा भी आता है जब वो सपोर्ट को तोड़कर डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में ये चला जाता है शेयर्स। तो प्रिडिक्ट करना मुश्किल है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, अच्छी कंपनी है, लगता है कि हाँ इस रेंज में खरीदारी के मौके हैं, वहां पर खरीदारी करके चल सकते हैं, ताकि जब भी वो शेयर में तेजी आए तो किसी भी अपॉर्चुनिटी को हम मिस ना करें और थोड़ी बहुत क्वांटिटी हमें और नीचे फर्दर गिरावट में ऐड करने के लिए भी रखनी चाहिए। TV18 मेरे हिसाब से 35 से 40 के रेंज में ये रहेगा और वहां से संभलना चाहिए। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और TV18 Broadcast के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.